Hello friends, I hope सब लोग बढ़िया होंगे और सब अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। सो, आज बहुत सारे दिनों के बाद, एक्चुअली मंथ्स के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ। सो, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कंजर्वेशन ऑफ Biodiversity. तो चलो स्टार्ट करते हैं। सो, इसको जो है ब्रॉडली हम थ्री कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है नैरोली यूटिलिटेरियन, then है broadly utilitarian, then ethical. So narrowly utilitarian में क्या आता है कि, अ, जो, अ, हमारे जो यू-, अ, यूज़फुल है, यूटिलिटेरियन मतलब जो हम लोगों के लिए यूज़फुल है, जैसे कि ह्यूमन बींग्स को जो इनन्यूमरेबल डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलते हैं फ्रॉम नेचर, जैसे फूड है तो सीरियल, पल्सेस, फ्रूट्स वगैरह ये सब हमको नेचर से ही मिलता है। Then firewood, fibre और कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो टिम्बर है, जो वुड है, वो भी हमको इसी से मिलती है। उसके अलावा हमको इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स मिलते हैं इससे, जैसे टेनिन है, लुब्रिकेंट्स है, डाइज है, रेजिन्स एंड परफ्यूम्स एक्सेट्रा, ये सब भी जो है हमको, अ, नेचर से ही जो है मिलता है। और इसके अलावा मेडिसिनल इम्पॉर्टेंस के जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी हमको, अ, इससे मिलते हैं। तो ये सब के सब जो है वो नैरोली, अ, यूटिलिटेरियन के अंडर आते हैं। Then एक टर्म है बायो प्रोस्पेक्टिंग, वो देख लेते हैं वो क्या होता है। सो, इसमें क्या होता है बायो प्रोस्पेक्टिंग में कि, अ, ये प्रोसेस है जेनेट-, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स और जो, अ, स्पीशीज़ लेवल पे जो है, अ, इसको एक्सप्लोर करना, ताकि हमको जो है और बहुत सारे जो है इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस के जो प्रोडक्ट्स हैं वो हम उनको डाइवर्सिफाई कर सकें और उनको और ज़्यादा प्रोडक्ट्स को हम डेवलप कर सकें। तो ये होता है बायो प्रोस्पेक्टिंग। Then next जो है वो है ब्रॉडली यूटिलिटेरियन। सो, अ, जैसे कि अमेज़ॉन के फॉरेस्ट हैं तो वो ट्वेंटी परसेंट ऑक्सीजन बनाते हैं, अ, हमारे, अ, वर्ल्ड के लिए, तो वो कहलाते हैं वर्ल्ड के लंग्स। और उसके अलावा जो पॉलिनेटर लेयर है, जैसे कि बीज़ है, बम्बल बीज़ है, बर्ड्स वगैरह, बैट वगैरह है, ये तो ये बहुत सारे जो पौधे होते हैं उनके पॉलिनेशन में जो है ये हेल्प करते हैं। और उसके अलावा, अ, एस्थेटिक प्लेजर जो हमको नेचर की जो ब्यूटी है उसको देख के जो हम हमारी आँखों को जो है सुकून मिलता है वो भी जो है इसके अंडर आता है ब्रॉडली। तो ये सब ज़रूरी है ताकि हम, अ, जो है कंजर्व, कंजर्वेशन जो है Biodiversity का वो इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है। Then है एथिकल, तो, अ, हम लोगों ने वैसे ही जो अर्थ का जो है सत्यानाश कर दिया है पहले से ही। सो, हम इनहिबिट करते हैं यहाँ पे और इनहिबिटेंट्स हैं हम इस अर्थ के, लेकिन हमने इसका बहुत दुरुपयोग किया है। सो, इसके अलावा जो यहाँ पे बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, वैरायटीज़ हैं, तो उन सब की एक इंट्रिंसिक वैल्यू है, सब एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। सो एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये हमारी कि हम इनको प्रोटेक्ट करें और जो आने वाली, अ, जो जनरेशन है उसको जो है ये बायोलॉजिकल लीगेसी जो है हम पास करें, ताकि वो भी जो है इसके बारे में जान पाए। क्योंकि अभी बहुत सारी जो स्पीशीज़ है जो डिस्कवर हुई थी और वो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं।
तो इसलिए ये हमारी एथिकल एंड मॉरल जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी है to conserve the biodiversity. Now अब कंजर्वेशन जो है Biodiversity का वो दो तरह से हो सकता है, एक है इन सीटू एंड एक है ex situ. In situ यानी ऑन साइट, जहाँ पर है वहीं पे उसको कंजर्व कर दो, और ex situ होता है ऑफ साइट, उसको कहीं और ले जाके जो है प्रोटेक्टेड इन्वायरमेंट में जो है कंजर्व करना वो कहलाता है ex situ. So in situ conservation में क्या होता है कि पूरे जो इकोसिस्टम है और उसकी जो Biodiversity है सारे लेवल्स पे, उनको जो है जैसे कि थ्रेटेंड स्पीशीज़ जो भी हैं उनको वहीं पे जो है कंजर्व किया जाता है। सो, लेकिन ये बहुत ही खर्चीला प्रोसेस होता है, ये फिजिबल नहीं है कि एक बड़े से जो है एरिया को कंजर्व किया जाए और सो ये जो है इकोनॉमिकली भी इतना फिजिबल नहीं है और फिर इसके लिए ह्यूमन रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं इसमें। तो यहाँ पे क्या है देख लेते हैं इन इन सीटू के एग्जाम्पल्स क्या हैं, जैसे हॉटस्पॉट्स हैं। सो, यहाँ पे ये हाई डेंसिटी होती है यहाँ पे Biodiversity की, या फिर उसे हम कह सकते हैं कि मेगा डाइवर्सिटी होती है यहाँ पे। सो, ये मोस्ट थ्रेटन प्लेसेस होते हैं, uh, जो जो स्पीशीज़ है वो बहुत ज़्यादा थ्रेटन रहती है, तभी हॉटस्पॉट्स बनाए जाते हैं। सो इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट किस तरह से डिटरमाइन किए जाते हैं, इसके चार फैक्टर्स हैं। पहला है कि नंबर ऑफ स्पीशीज़ या फिर स्पीशीज़ की डाइवर्सिटी कितनी है वहाँ पे। Then है डिग्री ऑफ एंडेमिज्म, यानी कि जो पर्टिकुलर फौना और फ्लोरा जो सिर्फ उसी जोग्राफिकल एरिया में पाई जाती हो और कहीं नहीं पाई जाती है, वो होती है एंडेमिज्म। तो वो कितना लेवल पे है, किस डिग्री में है यहाँ पे एंडेमिज्म। उसके अलावा जो degree of threat to habitat due to degradation and fragmentation, तो ये मेन रीज़न है जो Biodiversity है उसके लॉस का, डिग्रेडेशन एंड फ्रेगमेंटेशन। और उसके अलावा डिग्री ऑफ एक्सप्लॉयटेशन। सो जो मेयर्स हैं उन्होंने 1988 में इनिशियली 12 हॉटस्पॉट जो है वो डिस्कवर किए थे with 14% of plant species in an area of 0.2%। अभी जो है एक टोटल जो है 36 हॉटस्पॉट्स हैं वर्ल्ड में and they contain less than 2% of land and 20% of human population जो है वहाँ पे रह रही है अभी। सो, इंडिया में जो है फोर फोर जो है हॉटस्पॉट्स हैं, Indo Burma, Himalayas and Western Ghats and Sundaland, इसमें निकोबार आइलैंड्स वगैरह आते हैं। नेक्स्ट है प्रोटेक्टेड एरियाज, हॉटस्पॉट हो गए। उसके अलावा जो प्रोटेक्टेड एरिया है वहाँ पे भी जो है ये इन सीटू का एग्जाम्पल है, जैसे कि इकोलॉजिकल या बायोजियोग्राफिकल एरिया जहाँ पे बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है with their natural and cultural resources जो है वहाँ पे प्रोटेक्ट किए जाते हैं, उनको मेंटेन किया जाता है, उनको मैनेज किया जाता है through legal and other effective measures.
जैसे कि जैसे कोल्ड डेजर्ट्स हैं लद्दाख के, वेटलैंड्स हैं असम में, स्वैम्पी सलाइन एरियाज़ हैं, स्वैम सलाइन एंड स्वैम्पी एरियाज़ हैं सुंदरबंस के। सो, इनको जो है प्रोटेक्टेड एरिया है ये, इनको प्रोटेक्ट किया जाता है लीगली भी। Then जैसे कि इसमें नेशनल पार्क्स भी आएंगी, सेंचुरीज भी आएगी एंड बायोस्फीयर रिजर्व्स भी आएंगे, प्रोटेक्टेड प्रोटेक्टेड एरियाज है, ठीक है। सो नेशनल पार्क्स देखो क्या होते हैं कि ये मेंटेन किए जाते हैं बाय गवर्नमेंट एंड uh, ये रिजर्व होते हैं for betterment of wildlife cultivation and grazing and forestry and habitat manipulation जो है यहाँ पे अलाउड नहीं होता है नेशनल पार्क्स में। सो, यहाँ पे अभी इंडिया में 106 जो है वो नेशनल पार्क्स हैं, जो कि 1.35% जो है वो जोग्राफिकल एरिया को कवर करते हैं, मतलब कितना कम सा एरिया है इनका। Then है सेंचुरीज, तो ये जो है छोटे छोटे स्मॉल जो है लैंड के ट्रैक्ट्स होते हैं विद और विदाउट लेक्स, जहाँ पे वाइल्ड एनिमल्स फॉना जो है वो रहते हैं विदाउट बीइंग हंटेड। तो ये यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ जो है वो अलाउड होती हैं, जैसे कि फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को लेना और टिम्बर का harvesting, private ownership of land जो है और टिलिंग ऑफ लैंड वगैरह यहाँ पे जो है अलाउड रहता है सेंचुरीज़ में, पर इन ए लिमिटेड अमाउंट है, ऐसा नहीं कि जाके एक्सप्लॉइट ही कर लो उसको। Then है बायोस्फीयर रिजर्व्स। सो ये प्रोटेक्टेड एरिया है और यहाँ पे मल्टीपर्पज़ के लिए होते हैं ये। और इनका जो है जेनेटिक डाइवर्सिटी उसको प्रिजर्व करने के लिए होते हैं जो इकोसिस्टम है उसमें, and various natural biomes and unique biological communities उनको ये प्रिजर्व करता है। सो, यहाँ पे जो है वाइल्ड पॉपुलेशन को प्रोटेक्ट किया जाता है, जो ट्रेडिशनल लाइफस्टाइल है ट्राइबल्स की उनको भी प्रोटेक्शन मिलता है यहाँ पे, और जो डोमेस्टिकेटेड प्लांट्स एंड एनिमल्स है एंड उनका जेनेटिक रिसोर्स जो है उस सबको जो है यहाँ पे प्रोटेक्शन मिलता है इन बायोस्फीयर रिजर्व्स। तो यहाँ पे जो ट्राइबल्स होते हैं उनको बाहर नहीं निकल आता है, उनको उन्हीं की जो सराउंडिंग्स है उसमें रहने के लिए जो है अलाउ किया जाता है। Then यहाँ पे जो है बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो बने थे अंडर जो ये मैप है, यानी मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो कि 1975 में यूनेस्को का आया था। So at present seven twenty seven biosphere reserves हैं, जिसमें से वन थर्टी वन कंट्रीज़ में, टोटल वन थर्टी वन कंट्रीज़ में सेवन ट्वेंटी सेवन जो है बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं अभी तक, और इंडिया में जो है अठारह बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं अभी तक। सो, हर एक बायोस्फीयर रिजर्व में जो है अलग अलग लेवल्स होते हैं, जैसे कि पहला है कोर और नेचुरल जोन, यहाँ पे कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी जो है वो अलाउड नहीं होती है और जो एरिया जो है वो अनडिस्टर्ब रहता है और लीगली जो है प्रोटेक्टेड होता है।
Then है बफर जोन, तो ये कोर जोन हो गया, इसके चारों ओर जो है बफर जोन होता है। यहाँ पे लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो है वो अलाउड होती है, जैसे कि रिसोर्सेज का यूज़ कर सकते हैं, रिसर्च और एजुकेशन के लिए जो है इसका यूज़ किया जा सकता है। Then है लास्ट जो है ट्रांजिशन जोन जोन आता है, तो यहाँ पे जो है आउटर मोस्ट और पेरिफेरल पार्ट होता है बायोस्फीयर रिजर्व का। यहाँ पे एक्टिव कॉपरेशन जो है वो प्रेजेंट रहता है between the reserve management and local people for activities like settlements, यहाँ पे लोग रहते भी हैं, क्रॉपिंग रिक्रिएशन होता है यहाँ पे, फॉरेस्ट्री और बाकी के जो economic uses without disturbing the ecology, ecology को डिस्टर्ब किए बिना जो है यहाँ पे ये सारी एक्टिविटीज़ जो है वो अलाउड होती है। सो ट्रांजिशन जोन के जो है डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, जैसे कि फॉरेस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, टूरिज्म है, रिस्टोरेशन रीजन है, ये सारे जो है इसके पार्ट्स हैं। सो रिस्टोरेशन रीजन जो है वो डिग्रेडेड एरिया होता है जो कि सेलेक्ट होता है for restoration to near natural form. Next है कि इम्पोर्टेंस क्या है बायोस्फीयर रिजर्व्स की। देखो यहाँ पर रिस्टोरेशन होता है, ये जो डिग्रेडेड इकोसिस्टम होता है या हैबिटेट जो होता है उसको रिस्टोर करता है, ठीक है। Then है conservation. So genetic resources, species, ecosystem, landscape को जो है ये कंजर्व करने में मदद करता है without uprooting the local people. जो ट्राइबल्स हैं उनको वहाँ से हटाए बिना जो है आ, इन सब का जो है ये कंजर्व कंजर्वेशन में मदद करता है। Then है डेवलपमेंट, ये सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है उसको इंश्योर करता है by maintaining cultural, social and ecological sanctity. Then है मॉनिटरिंग और एजुकेशन एंड रिसर्च पर्पज़ के लिए भी जो है ये इंपॉर्टेंट है। Then है मैप, जो मैन इन बायोस्फीयर प्रोग्राम, जो कि एक इंटरनेशनल बायोलॉजिकल प्रोग्राम है यूनेस्को का, जो कि स्टार्ट हुआ था 1971 में और लेकिन ये इंडिया में जो है 1986 में इंट्रोड्यूस हुआ था। सो, ये स्टडी करता है impact of human interference and pollution on abiotic and biotic components and develops conservation strategies for present as well as future. So ये काम है मैप का, जो कि ह्यूमन इंटरफेरेंस और पॉल्यूशन का जो है इम्पैक्ट जो है कितना हुआ है बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट पे, ये इसकी स्टडी करता है और जो है कंजर्वेशन की स्ट्रेटजीज देता है प्रेजेंट के लिए और फ्यूचर के लिए कि किस तरह से इसको जो है कंजर्व करके रखा जाए प्रेजेंट में भी। सो, ये हो गया इन सीटू कंजर्वेशन। अब है ex-situ Conservation. इसका मतलब होता है कि किसी भी डिज़ायर्ड जो स्पीशीज़ या फिर वैरायटी है उसको उसके नेचुरल हैबिटेट से दूर ले जाके उसको ऑफ साइट जो है कंजर्व करना, ठीक है। सो, यहाँ पे लाइव कलेक्शन होते हैं of wild and domesticated species in botanical garden, zoo वगैरह में उनको लेके जाया जाता है और फिर वहाँ पे उनको कंजर्व किया जाता है under protected environment and control जो है इन्वायरमेंटल कंडीशंस रहती हैं। यहाँ पे करेंटली जो है फिफ्टीन हंड्रेड से ज़्यादा बॉटनिकल गार्डन्स हैं एंड आर्बोरेटा है, gardens with trees and shrubs and more than eight eight thousand species जो है उसमें है। उसके अलावा जो है सीड बैंक्स हैं, टिश्यू कल्चर फैसिलिटीज़ जो है और ये अदर एक्स सी टू टेक्नोलॉजीज जो है उनमें अवेलेबल रहती हैं। 800 से ज़्यादा जूलॉजिकल पार्क्स हैं और जिसमें 3000 स्पीशीज़ जो है mammals, birds, reptiles and amphibians की जो है वो कंजर्व की जा रही हैं। सो, इसके अलावा ये जो है वो well manage captive breeding programmes के अंडर जो है उनको कंजर्व किया जाता है। जो एनिमल्स या जो प्लांट्स वगैरह हैं वो ऑलमोस्ट नियरली टू एक्सटिंक्शन हो, उनको जो है यहाँ पे कैप्टिव ब्रीडिंग में जो है रखा जाता है और फिर उनको उनकी पॉपुलेशन बढ़ाने की जो है वो कोशिश की जाती है। सो कैप्टिव ब्रीडिंग जो है is restored in those cases where the number of survival individual is so small that there is no realistic chance of in situ survival. यानी कि अपने नेचुरल हैबिटेट में जो है उनके सर्वाइवल के चांसेस जो है वो नेग्लिजिबल हो, तो उनको जो है एक्स यहाँ पे ex-situ में जो है कंजर्व किया जाता है। सो, जितने ज़्यादा नंबर ऑफ सर्वाइविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो बढ़ जाते हैं तब उनको जो है सेलेक्टिवली जो है रिलीज़ कर दिया जाता है in wild. So off off site collection जो है can also be use to restore depleted populations. और उसके अलावा uh, जो वाइल्ड में जो स्पीशी जो ख़त्म हो चुकी है उनको री इंट्रोड्यूस कराने में और रिस्टोर डिग्रेडेड हैबिटेट उनको जो है रिस्टोर करने में भी जो है इसका हेल्प जो है वो ली जाती है। सो, उसके अलावा देखो जीन बैंक है, तो ये जो है यहाँ पे सीड बैंक्स जैसे हैं, लाइव ग्रोइंग प्लांट जो है, ऑर्कार्ड्स हैं और टिश्यू कल्चर है, फ्रोजन जर्म प्लाज्म है, ये सारे जो है लिए जाते हैं फॉर कंजर्वेशन। जैसे सीड बैंक है तो यहाँ पे दो तरह के सीड होते हैं, एक तो ऑर्थोडॉक्स एंड जो सेकंड है वो है रेक्ली सिटेरन सिट्रेंट। सो ऑर्थोडॉक्स सीड जो होते हैं वो टॉलरेंट होते हैं to reduction in moisture content, है ना, मॉइस्चर कंटेंट के रिडक्शन में। उसके अलावा एनारोबिक तरीके से भी जो है वो कंडीशन में भी रह सकते हैं, लो टेम्परेचर में भी रह सकते हैं, माइनस टेन से माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड और उससे भी कम में जो है टेम्परेचर में रह सकते हैं फॉर प्रोलॉन्ग पीरियड, जैसे सीरियल्स है, लेग्यूम सीड्स हैं, है ना। और तो इनको जो है रेगुलर इंटरवल्स पे जो है जर्मिनेट कराया जाता है और फिर नए फ्रेश सीड्स जो है वो लिए जाते हैं फॉर the storage purpose.
Then recalcitrant seeds जो वो होते हैं जो कि इतने नाजुक से होते हैं कि जो मॉइस्चर कम हो जाए तो मर जाएंगे वो, एक्सपोजर टू लोअर टेम्परेचर हो तो भी मर जाएंगे। जैसे टी है, कोकोआ है, जैक फ्रूट है, कोकोनट है, ये सारे जो है नहीं सर्वाइव कर पाते हैं। सो, इनको जो शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए स्टोर किया जाता है after treatment with fungicides in a room having air and normal oxygens. Then है ऑर्चार्ड्स, तो ये ये जो है बाग होते हैं और यहाँ पे जो है ये जो रिकैल्सिट्रेंट सीड्स होते हैं इनको ग्रो किया जाता है इन ऑर्चार्ड्स where all possible strains and variants are maintained, जैसे लीची, ऑयल पाम, रबर ट्री, ये सारे जो एक्सेट्रा। Then है टिश्यू कल्चर, तो ये कैलस फॉर्मेशन के थ्रू जो है कैरी आउट किया जाता है। Embryoids, pollen grain culture and shoot tip culture जो है यहाँ पे यूज़ किया जाता है। आ, ये या तो सीडलेस होता है या फिर जो है रिकैल्सिट्रेंट सीड्स होते हैं या फिर वेरिएबल सीड प्रोजनी जो है या फिर क्लोन जो है यहाँ पे मेंटेन किए जाते हैं। सो, इस मेथड से जो है लार्ज नंबर ऑफ जीनोटाइप जो है वो स्मॉल एरिया में मेंटेन किया जा सकता है, उसकी रैपिड मल्टीप्लिकेशन की जा सकती है एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की एंड हाइब्रिड को जो है वो आ, आ, बना सकते हैं हम, ठीक है। तो shoot tip culture can be use to maintain virus free plants and ये जो है एक international exchange of germ plasm culture जो है वो in multiplied by vegetative method जैसे बनाना, पोटैटो, इन सब में भी जो है ये यूज़ किया जाता है। Then है क्रायो प्रिजर्वेशन, तो क्रायो प्रिजर्वेशन में क्या होता है कि minus one ninety six degree centigrade liquid nitrogen में जो है वो रखा जाता है टिश्यूज़ को, एम्ब्रियोज़ को, एनिमल सेल्स जो है और जो स्पर्मेटोजोआ है उनको इनडेफिनेट ओनली जो है रखा जा सकता है उसमें। सो मटीरियल जो है वो स्पेशल टेक्निक से जो है वो वापस रिवाइव किया जा सकता है क्रायो प्रिजर्वेशन में रखने के बाद। नेक्स्ट है ये हो गए हमारे in situ and ex situ conservation. Then है हमारा Biodiversity act of 2002। So India जो है वो रिच है in biodiversity and associated knowledge. So इसको जो है हम uh, इसको बायोपायरेसी को चेक करने के लिए जो है uh, जो हमारी जानकारी के बिना अगर वो जो फॉरेन इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इनके बेनिफिट्स uh, ले लेते हैं, बायोपायरेसी उसे कहते हैं। सो उसको चेक करने के लिए जो है Biodiversity एक्ट 2002 जो है वो लाया गया। तो ये हो गया। Then है कन्वेंशन ऑन Biodiversity, तो यहाँ पे अर्थ समिट हुई थी in Rio de Janeiro in 92, जिसमें सारे जो है नेशंस को बुलाया गया था और Biodiversity कंजर्वेशन और सस्टेनेबल जो यूटिलाइजेशन है उसके लिए यहाँ पे जो है बातचीत हुई थी। उसके अलावा जो वर्ल्ड समिट है ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो 2002 में हुआ था जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, इसमें 190 कंट्रीज जो है प्लेज ली थी कि हम 2010 तक जो है सिग्निफिकेंट रिडक्शन करेंगे in the current rate of biodiversity loss at global, regional and local level.
सो ये हो गया हमारा Biodiversity Conservation का in situ and ex situ. So that's all for today. तब तक अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अपना ख्याल रखिए। All the best, thank you.